दोस्तों जय स्री राम आसा करते हैं आप सब अच्छे और स्वस्त होंगे तो आए दोस्तों आज आपको एक छोटी सी कहानी बताते हैं एक महत्मा जी की बहुत ही अच्छा लगेगा आपको तो दोस्तों आए कहानी पर आते हैं एक महात्मा जी किशी दुकानदार के पास गए और बोले कि ये दुकान क्यों चलाते हो तो दुकानदार बोला कि अपने परिवार के लिए दुकान चलाते हैं बोले कि परिवार के लिए चलाते हो दुकान क्यों बोले जीने के लिए चलाते हैं परिवार के लिए तो महत्मा जी बोले कि जीते क्यों हो तो दुकानदर बोला महत्मा जी तना मतुल जाईए बताईए बोलो कि एलो बेटा परमात्मा के हाथ में एक अंगुठी पहना दो तो दुकानदर बोला हद हो गई महत्मा जी नास्तिक्ता की हद हो गई आपका ये हाँ तो परमात्मा कहाँ थो गया तो महत्मा जी बोले ये बताओ कि ये संसार किशने बनाया बोले ये संसार तो भगवान ने बनाया है बोले संसार में जो भारत देश को किशने बनाया बोले ये भी तो भगवान नहीं बनाया पर मातमा ही नहीं बनाए बोले अच्छा तो ये जिला आपका कुछ ने बनाया बोले कि भी तो भगवान नहीं बनाया है तो मातमा जी बोले कि जिला में हमको और तुमको छोड़ करके बांकि सबको भगवान नहीं बनाया है बोला नहीं नहीं महात्मा जी नहीं नहीं आपको और हमको भी भगवान नहीं बनाया है बोले महात्मा जी तब ये हाथ ये तेरे बाप ने बनाया है क्या अंगूठी पहना गो तो उसने बुला अशा ठीक महात्मा जी पहना है तो ये छोटी सी कहानी थी कैसा लगा दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका ऐसे यासिरवाद